अस्सलाम वालेकुम beautiful viewers, welcome back to your channel technology for you. आज की वीडियो में जो डिवाइस का रिव्यू करने जा रहा हूं वो हमें देखने को मिल रही है Honor की तरफ से, Honor का latest handset, latest device Honor 20 Pro। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honor 20 Pro के स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में, ये आपको किस तरह की परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है, इसमें ऐसे कौन कौन से नए फीचर बिल्ट इन किए गए हैं, इसकी कैमरा परफॉर्मेंस कैसी है, आपको वीडियो क्वालिटी किस तरह की देखने को मिल जाएगी, पिक्चर क्वालिटी किस तरह की देखने को मिल जाएगी, ओवरऑल इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसके ओवरऑल स्पेक्स के बारे में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस अमेजिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। तो हमें लेटेस्ट एंड्रॉइड का वीडियो देखने को मिल रहा है 9 Pie। उसके बाद बात करते हैं हम इसके मेमोरी के पोर्शन के बारे में। तो यहाँ पे हमें 8 GB की रैम देखने को मिल रही है, जिसके साथ आपको स्टोरेज देखने को मिल जाएगी 256 GB की। तो इनफ है, आपको रैम भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है और स्टोरेज भी आपको काफी ज्यादा अच्छी देखने को मिल रही है। अगर हम मेमोरी कार्ड की बात करते हैं तो इसमें आपको मेमोरी कार्ड का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर के पोर्शन के बारे में। अगर हम CPU की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें किरण 980 का चिपसेट देखने को मिल जाता है। It's a very powerful chipset, आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देगा। अगर हम GPU की बात करते हैं तो हमें देखने को मिल जाता है माली G76 MP10 का। तो अगर हम प्रोसेसर के पोर्शन की बात करते हैं तो it's a very good, आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। आपको चिपसेट भी काफी अच्छा देखने को मिल रहा है, काफी पावरफुल चिपसेट है। तो प्रोसेसर के लिहाज से तो ये फोन मुझे काफी ज्यादा पसंद आया है। अब बात करते हैं हम इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे हमें IPS LCD display देखने को मिल रहा है, जिसका साइज है 6.3 इंचेस। और अगर हम रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो यहाँ हमें फुल HD resolution देखने को मिल जाएगी 1080 to 2360 pixels की। और अगर हम प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो हमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का ऑप्शन भी अवेलेबल देखने को मिल रहा है। तो अगर हम डिस्प्ले के पोर्शन की बात करते हैं तो it's a pretty good. अगर हम USB की बात करते हैं तो यहाँ हमें टाइप C देखने को मिल रही है। उसके बाद आपको NFC की भी ऑप्शन अवेलेबल है। अब बात करते हैं जी इसकी बैटरी के बारे में। तो यहाँ पे गाइस हमें 4000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है, और वो भी फास्ट चार्जिंग के साथ। और आपको गाइस 30 मिनट्स में, आधे घंटे में गाइस आपका फोन 50% चार्ज कर देगा। तो आप लोगों को और क्या चाहिए, आधे घंटे में आपका 50% फोन चार्ज हो रहा है। आपको बैटरी भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है 4000 mAh की। तो बैटरी के लिहाज से भी गाइस ये फोन मुझे काफी अच्छा लगा है। अब जी हम बात करने वाले हैं इसके कैमरा के बारे में। तो यहाँ पे कैमरा के लिहाज से मुझे फोन काफी ज्यादा पसंद आया। अगर हम बैक कैमरा की बात करते हैं, रियर कैमरा की, तो यहाँ पे हमें 4 कैमरा का सेटअप देखने को मिल रहा है। एक हमें देखने को मिल रहा है 48 मेगापिक्सल का जो है हमारा मेन कैमरा, दूसरा हमें देखने को मिल रहा है गाइस 16 मेगापिक्सल का जो कि है अल्ट्रा वाइड एंगल। उसके बाद जो थर्ड कैमरा है वो हमें देखने को मिल रहा है 8 मेगापिक्सल का जो कि टेलीफोटो लेंस है। उसके बाद आखिरी कैमरा हमें देखने को मिल रहा है 2 मेगापिक्सल्स का जो कि फ्लैश के ऊपर उसको डिजाइन किया गया है। तो कैमरे का डिजाइन भी काफी अच्छा किया गया है। आखिरी कैमरा हमें देखने को मिल रहा है 2 मेगापिक्सल्स का। तो कैमरे का डिजाइन काफी अच्छा मुझे लगा है। ये जो फ्लैश के ऊपर उन्होंने एक चौथा कैमरा डाला है, मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा है।
अगर हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करते हैं तो आप फुल HD video recording कर सकते हैं 60 फ्रेम पर सेकंड तक। अब बात करते हैं जी हम इसके फ्रंट कैमरा के बारे में। तो यहाँ पे हमें 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल रहा है जो कि इनर डिस्प्ले कैमरा है। आप देख सकते हैं लेफ्ट कॉर्नर में इसको डिस्प्ले के अंदर कैमरे को लगाया गया है जो कि आपको काफी अच्छी लुक प्रोवाइड कर रहा है। तो 32 मेगापिक्सल का ये कैमरा है। तो अगर हम इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करते हैं तो ये भी आपको फुल HD video record कर देगा। अब बात करते हैं इसके सेंसर के बारे में। तो यहाँ पे हमें सारी सेंसर देखने को मिल जाते हैं, जायरोस्कोप, फिंगरप्रिंट। और फिंगरप्रिंट की बात करते हैं तो जैसे आपको पता है सैमसंग का J6 Plus था, उसका साइड फिंगरप्रिंट, तो इसमें भी वही इंस्टॉल किया गया है। आपको देख सकते हैं कि साइड फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिल रहा है। क्योंकि मैंने गाइस J6 Plus use भी किया है, मुझे काफी आसानी रहती थी फोन को अनलॉक करने में, क्योंकि मैं फोन ऐसे पकड़ रहा था, इजीली थंब लग जाता था, मुझे पीछे से फिंगर लगानी नहीं पड़ती थी। तो मुझे काफी अच्छा लगता है फिंगरप्रिंट, साइड फिंगरप्रिंट। एंड पे जी हम बात करते हैं अब इसकी प्राइस के बारे में। काफी ज्यादा बातें होगी डिस्प्ले के बारे में भी, प्रोसेसर के बारे में भी, कैमरा के बारे में भी। अब मेन आ जाते हैं जी पैसों के बारे में कि इसकी प्राइस क्या है। तो अगर हम इसकी प्राइस की बात करते हैं तो वो है गाइस 99,999, अराउंड अबाउट 1 लाख। तो आप अगर मार्केट में बाय करना चाहते हैं तो 1 लाख का गाइस आपको ये फोन देखने को मिल जाएगा। अगर मैं प्राइस की बात करता हूं तो प्राइस गाइस थोड़ी सी ज्यादा है। इस प्राइस रेंज में आपको और काफी ज्यादा डिवाइस देखने को मिल जाती है, काफी ज्यादा कंपटीशन आ जाता है इस प्राइस रेंज में। तो थोड़ी सी प्राइस अगर कम हो जाती तो ये फोन काफी अच्छा था। तो ओवरऑल अगर आप फोन की बात करते हैं तो मुझे तो भाई काफी ज्यादा पसंद आया है। अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं तो जरूर बाय कीजिए। सो I hope guys आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इस साइड पर मेरे चैनल का फेस आ रहा है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने का आपको ये फायदा होगा कि मैं अपने चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही guys, thank you for watching, Allah Hafiz and subscribe subscribe subscribe.